हेलो दोस्तों, श्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर आज हम लोग पढ़ेंगे आधुनिक भारत इतिहास में भारत में यूरोपियन का आघ्मन भारत में यूरोपियन का आघ्मन ये जो टॉपिक है हमारा ये बहुत महाथपूर टॉपिक है और इसके पहले मैंने आपको पड़ा दिया है A8 वी शधी में भारत की राजनेतिक इस्थती तो हलां कि वो टॉपिक इसके बाद में पढ़ाना चाहिए Actually में अगर हम सही करम से चलें तो वो टॉपिक बाद में आना चाहिए लेकिन मैंने इसलिए पढ़ा दिया है उसको अठारवी सदी में भारत की राजनेतिक इस्तती इसलिए मैंने पहले पढ़ा दिया क्योंकि आपको पता रहे कि जब भारत में यूरोपियन का प्रवेस होता है जिनमें पुर्तगाली, डच, ब्रेटिस, फ्रेंच, स्वेडिस इत्याद हैं, तो जब इनका प्रवेस होता है तो उसमें भारत की राजनेतिक इस्तती कैसी होती है इसलिए मैंने उनको पहले पढ़ा दिया है कि राजनेतिक इस्तती कैसी थी तो उस वीडियो का आप देख लिए ये दो वीडियो मैंने उस टॉपिक पर बनाए है तो आज हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा भारत में यूरूपियन कागमन और हम देखेंगे कि यूरूपिय कैसे आये किन मार्गों से पहले व्यापार होता था अब समुद्र के रास्ते से आये तो क्यों आये सारी चीज़े हम लोग सीक्वेंस से देखेंगे क्रम से देखेंगे तो चलिए हम लोग इसकी सुरुआत करते हैं भारत में यूरूपियों का आगमन तो सबसे पहली बात आपके दिमाग में ये चीज ये प्रशना आना चाहिए कि भारत में यूरोपियन आना ही क्यों चाहते थे वही चीज मैंने पहले लिखा है भारत में यूरोपियन आना ही क्यों चाहते थे चाहे वो प्राचीन काल की बात हो मत दिखाले इनकी बात हो या दोनिक मैं किसी काल की हाँ पर बात नहीं कर रहा हूँ में तीनों काल को मिला करके बात कर रहा हूं कि यूरोपीन भारत में आते ही क्यों थे हैं तो उसका सीधा सा आंसर है मसालों के लिए अब आप सोचेंगे कि मसालों के लिए सिर्फ व्यापार होता था क्या मसालों के लिए ही आते थे मसालों का ही व्यापार होता था ऐसा नहीं European के लिए वो मसाले ही थे विसिकलि वो मसालों के लिए वे अपार करते थे मसालों में बहुत सारे मसाले आते हैं तो अब आप सोचेंगे कि मसाले क्यों क्यों तो उसको मैं समझाता हूँ आपको बहुत ध्यान से समझना है कि आखिर वो मसालों के लिए इतना परेशान क्यों थे देखिए यूरोपियन के जो लोग हैं उनका जो छेतर है वो ठंडे परदेशों में पढ़ता है चाहे आप ब्रेटेन की बात करें फ्रेंस की बात करें इस्पेंड की बात करें पुर्तगाली, डच इन सबका जो छेतर हैं इन सबका जो देश है वो ठंडे परदेशों में पढ़ता है और मसाले जो होते हैं वो गर्म होते हैं, यानि कि अगर हम मसालेख खाएंगे तो हमारे שरीर को गर्मी मिलती है तो इसलिए इन लोग की जरूरत थी अपने सरीर को गर्म रखने के लिए वहां की ठंडे से बचने के लिए मसाले इन लोग को खाना जरूरी था नहीं खाएंगे तो रह नहीं पाएंगे तो उनकी सरीर के टेंपरेचर को बनाने के लिए सही रखने के लिए मसाले मसालों की इनको जरूत पड़ती थी इसलिए लेकर जाते थे, ये तो एक region हुआ, और क्या करते थे मसालो को ले जाकर के तो वहाँ पर जिसे मास मचली, उनको संदच्चित करने के लिए, यानि, जो खाद पदार थे खाद पदार थे, वेसिकली ठंडे परदेशों में मांस मचली वहाँ पर ज़्यादा खाया जाता है तो मांस मचली को अधिक दिनों तक सुरच्चित रखने के लिए यानि कि संदच्चित रखने के लिए मसाले लेकर जाते थे क्योंकि अगर मांस या मचली या जो भी मीट वगएरा है उसमें अगर वो मसाला लगा करके रख दिते थे तो काफी दिनों तक रखा रहता था और खराब नहीं होता था तो ये भी करण था कि वो मसाले लिकर जाते थे और फिर एक चीज ये भी है कि स्वाद के लिए भी वो मसाले लिकर जाते थे जैसे वहां के जो वहां के जो जानवर होते थे ठंडे प्रदेसों के यूरोप के तो ठंडे प्रदेसों के जानवर अब चुकि ठंडे प्रदेस में वहां घास तो पाई नहीं जाती उतना है लेकिन बहुत कम है तो घास जब पाई नहीं जाएगी तो वहां के जो मवेशी हों के मवेशी का मतल मसाले रिकर जाते थे मसालों से वो मांस पकाते थे तो उसको खाते थे तो आपको इसमन में आ गया है पहली चीज तो है है सरीर की गर्मी के लिए यानि कि अपनी सुरच्छा के लिए दूसरी चीज मैंने बताई कि मांस मMichली को स 창्व अच्छित रखने के लिए और तीसरी चीज मैंने बताई स्वाद के लिए तो इसलिए वो मसाले का ज़्यादा व्यापार करते थे अब आपके मन में एक सवाल आना चाहिए कि भारत में यूरूपियन नए मार्गों की कोस्त क्यों करने लगे भाई पहले भी व्यापार होता है आपको पता होगा कि प्राशीन काल में भारत और यूरूपियन के मध्य व्यापार होता था मध्यकालीन भारत में भी होता रहा है और आधोनी काल में नए मार्गों की कोस्त करने लगे व्यापार करने के लिए तो क्या जरूरत पड़ी तो उसको हम लोग देखते हैं यहाँ पर भारत में यूरोपियन के भारत में आने के लिए यूरोपियन को नए मार्गों की खोज क्यों करनी पड़ी यानि कि आप समुद्र के रास्ते से आ रहे हैं तो क्यों अब इसको ध्यान से समझे भारत और यूरोप के मद्ध व्यापार जल और थल मार्ग द्वारा होता था प्राचीन काल में भारत और यूरोपियन देशों के मद्ध जो व्यापार होता था थल मार्ग से भी होता था जल मार्ग से भी होता था इन मार्गों की संख्यत तीन थी, अब ये मार्ग आपको ध्यान में रखने हैं तीन मार्ग थे जिन से प्राचिनकाल में भारत और उरूप के मत व्यापार होता था पहला मार्ग था फारस की खाड़ी से होता हुआ समुद्री मार्ग इस मार्ग से इराग, तुर्की, वेनिस और जिनेवा से व्यापार होता था ये जो मार्ग है पहला फारस की खाड़ी से होता हुआ समुद्री मार्ग दूसरा मार्ग लाल सागर से अलेक्जन्डरिया का था जहां से समुद्र द्वारा वेनिस और जिनेवा को जाया जाता था तीसरा मार्ग था मद्धेशिया से मिस्र और यूरोप के लिए तो अभी बैक्ग्राउंड में काफी आवाज आ रही थी अब सायद नहीं आ रही हो कुट्टे भॉंक रहे थी तो ये सब चलता रहता है इगनाओर कीजिए तो मैंने आपको बता दिया कि प्राचीन काल में जो व्यापार होता था भारत और यूरोपियन की मद्धे वो तीन मार्गों से होता था उसको आपको धियान में रखना है पहला मार्ग फारस की खाड़ी से होता हुआ समुद्री मार्ग था इससे एराग तुर्की वेनिस और जिनिवा से व्यापार होता था दूसरा मार्ग लाल सागर से होता हुआ अलेक्जंडरिया का था जहां से समुद्र द्वारा वेनिस और जिनिवा को जाये जाता था तीसरा मार्ग मद्ध हिसिया से मिस्र और फिर यूरोप के लिए था तो ये थे मैं इसको कलर चेंज कर देता हूं इसका रेड ठीक रहेगा लेकिन अब ये जो तीन मार्ग थे क्या हुआ कि इन तीन मार्गों को छोड़ कर हमें नए मार्गों की खोश करने पड़ी भारत से व्यापार करने के लिए चले देखते हैं हम आगे देखे वर्स 1403 में उस्मानिया सल्तनत ने एसिया माइनर को जीत लिया और कुस्तुंतुनिया पर अधिकार कर लिया तो पूरब और पह्षिम के पुराने व्यापारिक मार्ग तुर्कों की नेंतर में आ गए इस तरह पूरभी देशों और यूरोप के बीच व्यापारिक मार्ग पर अंकुस लग गया पारमपरिक, व्यापरिक मार्ग, पारमपरिक का मतलब होता है, जो प्राचीन काल से होता आ रहा है, तो उस व्यापरिक मार्ग पर अंकुस लग गया, इसका मतलब यह है, देखिए, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, कि उस्मानिया सल्तनत मतलब तुर्क, और एसिया माइन का मतलब है तुर्क वाला इलाका बेसिकली कुस्तुन्तुनिया तुर्क का छेत्र है और अगर आप व्यापार करेंगे मतलब तीन मार्ग से व्यापार जो मैंने आपको बताया था पहले होता था उनमें से किसी भी मार्ग से अगर आप यूरोप जाना चाहेंगे तो बीच में आपको कुस्तुन्तुनिया से होकर जरूर जाना पड़ता था मतलब कुस्तुन्तुनिया बीच का छेत्र था यूरोप और पूर्वी देशों किमत उससे होकर आपको जाना ही जाना था लेकिन अब चुकि कुस्तुन्तुनिया पर तुर्कों ने अधिकार कर लिया उस्मानिय सल्तनत यानि तुर्कों ने अधिकार कर लिया तो अब ना तो भारत के लोग यूरोप में जा सकते थे ना तो यूरोप के लोग भारत में आ सकते थे इस रास्ते से इन तीनों रास्तों से जो मैंने अभी आपको बता है ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आते तो तुर् पार का वस्तुवे रहती उनको लूट लेते तो इसलिए अब तुरकों से सतुरता कौन मोल ले और एरोपियन को मसालों की सकते जरूरा थे क्योंकि मसालों के बिना तो वो रही नहीं सकते तो कहते हैं न कि अवसकता अविस्कार की जन्नी होती है तो उनको अवसकता थी इसलिए उन्होंने नए मार्गों की खोज करना शुरू कर दिया तो वही चीज है यहाँ पर आतावे तुरकों की सतुरता मोल लेने से बचना चाहते थे साथी वे व्यापार पर अरब और वेनिस वासियों के एक अधिकार को भी तोड़ना चाहते थे चुकि व्यापार पर अरब और वेनिस वासियों का एक अधिकार था अब कैसे था इसको समझी ध्यान से बस आप सुनते जाईए जैसे अरब वासी भारत से माल ले करके कहां प वहाँ पर अपना माल अरब वासी बेचे देते थे अब इटली के वो दो सहर जिनिवा और वेनिश वो उस माल को पूरे यूरोप में फैला देते थे बेचे देते थे तो बहुत ज़्यादा लाब होता था तो और देश यूरोप के पागल हो गए अचम्भित हो गए कि इटली के ये दो सहर यानि वेनिश और जिनिवा इतने समर्द कैसे होते जा रहे हैं तो सोचने लगे कि जरूर कहीं न कहीं से लोग बहुत सस्ति वस्तु एला करके और यहां अच्छे दामें बेचते हैं और नफा कमाते हैं इसलिए ऐसा हो रहा है तो आरब और वेनिस वासियों का एकधिकार था उसको तोड़ना चाहते थे क्योंकि वेनिस वासी नहीं चाहते थे कि कोई अन यूरूपिय राष्ट भी जाए और व्यापार करे भारस से या पूर्वी देशों से यानि यह अपना एक अधिकार बनाया रखना चाहते थे लेकिन जो नए देश थे जैसे पूर्टगाल, स्पेन और जो अन्यराश्ट थे वो भी चाहते थे कि हम भी ब्यापर करें हम भी मुनाफ़ा कमाएं तो इस कारण भी लोग यानि कि यूरोप के जो नाविक थे वो समुद्री मारगों की खोश करने लगे, नए मारगों की खोश करने लगे इसके अलावा आपको बता दूँ कि पुनर जागरण भी हो चुका था यूरोप में उस समय तो पुनर जागरण के कारण लोगों में दुस्साहसी कार करने की भावना भर गई थी दुस्साहसी कार करने का मतलब यह है जोखिम लेकर कोई भी कार करना दुष्धासी कार करना मतलब साहस वाला कार यानी जोकिम पूर कार तो लोग अब डरते नहीं थे नाविक जो थे वो जोकिम पूर कार करने में उनको बहुत मजा आता था उस साव आ गया था पुना जागन के कारण समुदर सब उनको ड़न नहीं लगता था कि समुदर में अगर हम जाएंगे रास्ता खोजेंगे तो आगे क्या होगा क्या नहीं होगा ये सब बहुत नॉर्मल हो गया था अच्छे अच्छी जहाजे बन चुकी थी उसमें पुनाज जागरन में जहाजो कनिर्मार किया गया मजबूत जहाजे थी जो तूफानों को जहल सकती थी दिक सुचकी अंतर का विश्कार तो चीन में हुई गया था जिससे दिसा भी अपूर नहीं भटक सकते थे यहनि दिसा का ग्यान उनको अच्छे से हो सकता था तो यह सारी चीजे हो गई जिसकारन उनको एक प्रोश साहन मिला कि हम नए मारगों की खोज करें और आवशकता थी ही मसालों की वो तो अलग बात है वो तो मैंने आपको बताया ही तो ऐसी चीज है कि इसके अलावा पुनाज जागण ने पश्मी उरोप के लोगों में दुस्साहसी कार करने की भावना खूब भर दी थी अब यूरोपियन आएंगे भारत में तो अब देखिए एक तो यूरोपिये कमपनी आएंगे भारत में और एक नाविक आएंगे तो एक्जाम में जो प्रसनाते हों दो टाइप क्या आते हैं कभी-कभी ऐसा पूछ लेता है कि भारत में आने वाले नाविकों का क्रम क्या है तो अगर नाविक पूछें तो सबसे पहले पूर्तगाली आते हैं देखें ये डेट पर मत जाईए डेट वैसे मैंने लिख दिया है लेकिन ये जो डेट है इस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देना है आपको एक क्रम ध्यान देना है क्रम क्योंकि ये जो इतिहास के तारीके होते हैं इसमें थोड़ा बहुत इधर उधर रहता हो सकता है मैंने जो डेट लिखी है हो सकता आप किसी बुक में पढ़े तो हाँ कुछ दूसरा हो तो इसलिए डेट पर आपको नहीं ध्यान देना हाँ लेकिन यह जुरूर चीज़ें आपको ध्यान देनी है कि क्रम क्या है तो अगर नाविक की बात करें यूरूपिय कंपनियों के आग पुर्तगाली पुर्तगाल के डेन और डच डच यह हॉलन्ड के थे देश था देश है और फिर अंग्रेज तो बिर्टिस यह थे ही इंगलेंड से डेनिस डेन्मार्क फ्रेंच फ्रांसे और सुड़ियन से यह थे तो यह करम हुआ नाविकों का अब यहाँ थोड़ा सा अं अंग्रेज आ जाते हैं और डच अंग्रेज के बाद में आते हैं ध्यान से देखें दोनों के अंतर है यहां डच पहले आते हैं यहां अंग्रेज पहले हो जाते हैं यहां डच तीसरे नमबर पर यहां डच तीसरे नमबर इनहीं दोनों में फर्क हो जाता है बाकी डेनिस फ् फिर आगे हम लोग बात करते हैं पूर्टगाल की तो सबसे पहले चुकि पूर्टगाल आये मैंने आपको बताया तो हम पूर्टगाल की बात करेंगे यहां सबसे पहले पूर्टगाल बेसिकली यहां पूर्टगाली होना चाहिए यह पूर्टगाल कह लेजिए इटली की नगरों से प्रलोभित होकर पूर्टगाली भी भारस से व्यापार करना चाहते थे मैंने आपको बताया कि इटली के जो दो नगर थे वेनिस और जिनेवा वो सस्ते दाम में माल को खरीद कर अरबो आसी उसे चुकि अरबो आसी भारस से खरीदते थे फिर अरबो से कोन खरीदता था वेनिस और जिनेवा तो सस्ते दाम में माल खरीद करके पूरे उरोप में बेच कर बहुत ज़्यादा मुनाफ़ा कमाते थे समरिद्ध होते जा रहे थे तो जो पूर्तगाली थे वो इनके इस समरिद्धी से प्रलोभित हो गए और वो भी सुचने लगे कि भारस से हम व्यापार करेंगे 1498 में पूर्तगाल के नाविक वासको डिगामा ने एक नया समुद्री मार्ग खोज निकाला जिससे वह उत्मासा अंत्रीप का चक्कर काड़ते हुए भारत के काली कट बंदरगा केरल तक पहुँच गया ये आपने पढ़ा होगा पूर्तगाली कौन था वासको डिगामक का बाया 1498 में और कहां आया तो काली कट बंदरगा जो की केरल में इससे थे उत्मासा अंत्रीप का चक्कर काड़ते हुए उत्मासा अंत्रीप का मतलब यहाँ पर है अफरीका का जो दच्छडी छोर है अफरीका के सबसे दच्छड में एक देशे से है दच्छड अफरीका और उसी दच्छड अफरीका का दच्छडी पॉइंट है उत्मासा अंत्रीप उसको घूमा करके आनि वहीं से घूम करके मेडगासकर पहुंचता है मेडगासकर के पास उसको एक गुजराती व्यापारी मिलता है क्योंकि उसके आगे उसको रास्ता ही नहीं पता था जो आसको डिगामा था उसको रास्ता पता नहीं था कि अब मेडगासकर से कहां जाएं भारत किधा रहे तो वहाँ पर उसको एक गुजराती व्यापारी अब्दुलमजीद मिलता है और उसकी सहायता से वो काली कट पंदरगा पर पहुँच जाता है काली कट में उस समय एक हिंदू सासक सासन कर रहा था जिसने जमूरीन की उपाधिधारण की थी उसका नाम तो वर्डन नहीं कियागा कि उसका नाम क्या था लेकिन इतना पता है कि वो जमूरीन सासक था हिंदू सासक था और उसने जमूरीन की उपाधिधारण की थी तो वो उसका बहुत तहह दिल से स्वागत करता है बासको डिगामा का और फिर व्यापार होता है होने लगता है व्यापार की शुरुवात हो जाती है हलाकि इसके पहले मैं आपको बता दू 1492 में एक और नाविक था जो भारत की समुद्री मारगों की खोश कर निकले निकला था उसका नाम था कोलंबस 1492 में तो वो इटली का निवासी था लेकिन इस्पेन के राजा की मदस से उनके आर्थिक सहायता से भारत के समुद्री मारगों की खोश कर निकले निकला था लेकिन कहा जाता है कि वो अट्लांटिक महाशागर में रास्ता भटक गया या कहीं कहीं ऐसा मिलता है कि वो उधर ही जाना ही चाहता था लेकिन जादा तरह आपको यह मिलेगा कि वो रास्ता भटक गया और वो फिर एक नए महादीब की खोश कर दी उसने जिसको हम लोग अमेरिका महादीब कहते हैं वो सब बात अलग है चोटी चोटी चीजह हैं फिलाल आप यह जाने पहला पूर्तगाली कौन था भारत में आने वाला वासको डिगामा था क्यों चोद्र सॉठानवे में और कालिकट बंदर का कहा है केरल में और वास्को डिगामा को किस व्यापारी ने सहायता की थी तो एक गुजराती व्यापारी था अब्दुलमजीद वही वास्को डिगामा को कालिकर बंदर गाह तक लेकर आया था फिर आगे हम लोग देखते हैं वासको डिगामा भारत से जिन मसालों को लेकर वापस अपने सुधेश लोटा वह पूरी यात्रा की कीमत के साथ गुना दामों पर बिका यानि कि वासको डिगामा जब यहाँ पर आया तो जितना वो मसाला यहाँ से लेकर गया उसको जब बेचा तो उसके आने जाने के पूरे मूल लिका उसको साथ होना अधिक दाम वहां पर मिला यानि कि माल लेजे उसके भारत आने जाने का किराया एक रुपया लगा हो कुल मिला कर टोटल तो उसने उस माल को वहाँ 60 रुपे में बेचा यानि 60 गुना उसको मुनाफ़ा मिला तो इस लाफकारी घटना ने पुर्तगाली व्यापारियों को भारत आने के लिया करशित कि अब और जो पुर्तगाली थे वो भी आने लगे पंद्रा सो में पेड्रो अलवरेज कैबरॉल के नेतरुत में दो जहाजी बेड़ भारत आये पेड्रो अलवरेज कैबरॉल पंद्रा सो इस्वी में ये भी एक पुर्तगाली नाविकी था तो ये भी आया व्यापार करके गया वासको डिगामा 1502 में दूसरी बार भारत आया और 1503 इस्वी में पूर्टगालियों ने कोचीन के पास अपनी पहली व्यापारी कोठी बना ली तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि पूर्टगालियों ने अपनी पहली व्यापारी कोठी कब बनाई 1503 में पूर्थगालियों ने बनाई अपनी पहली व्यापारी कोठी और कहां बनाई कोचीन में व्यापारी कोठी कहिए आईसी को आप फैक्टरी कह दीजे बिसिकली फैक्टरी जैसे आज होती है वैसे नहीं होती थी पहले फैक्टरी फैक्टरी का मतलब एक गोदाम होता था जहां पर ये अपने माल को रखते थे तो पंद्रासो तीन में पूर्थगालियों ने कूचीन के पास बनाई पंद्रासो पांच इस्वी में कन्नूर में दूसरी फैक्टरी बनाई तो दोनों याद रखना है अलाकि जो सबसे पहली ईगर हम बात करें सबसे पहली फैक्टरी कब बनाई थी तो वों काली कंट में ही बनाई थी लेकिन उसको जमूरीन ने वहां के जो सा सकते जमूरीन उसने उसको बंद करा दिया था तो वो चीज आप मत उसको ध्यान में रखिए बस इतना जाने है कि पहली फैक्ट्री कोचीन में बनी कोचीन में बनी 1503 में और दूसरी बनी कन्नूर में 1505 में फिर आगे है अब हम यहाँ पर देखेंगे पुर्तगाली वाहिश्राय पुर्तगाली वाहिश्राय आये उन्होंने यहाँ पर अपनी नीती अपनाई और व्यापार किया तो पुर्तगाली वाहिश्राय में जो सबसे पहला पुर्तगाली था वो था फ्रांसिसको डी अलमीडा और ये 1505 से 1509 स्वी तक भारत में पुर्तगाली वाइसराय के रूप में रहा फ्रांसिस्को डी अलमीडा या भारत में पहला पुर्तगाली वाइसराय था इसने कहा था, इसका कहना था, क्या कहना था? One minute, इसने कहा था यह बात निश्चित रूप से कही जा सकती है कि जब तक समुद्र पर तुम्हारा प्रभाव है तब तक भारत पर तुम्हारा प्रभाव बना रहेगा इसने कहा कि जब तक समुद्र पर तुम्हारा प्रभाव है तब तक भारत पर तुम अपना प्रभाव बनाये रखोगे अता उसने भारत पर प्रभुत इस्थापित करने के लिए मजबूत सामुद्रिक नीती का संचालन किया जिसे blue water policy अत्वा सांत जल की नीती कहा जाता है तो सांत जल की नीती जो थी वो किशने लागू की फ्रांसिसको डियल मीडा ने सांत जल की नीती या blue water policy बैसिकली एक ऐसी नीती थी जिसके द्वारा इसने मजबूत समुद्रिक नीती का संचालन किया यानि कि समुद्र पर अपना नियंत्रण इस्थापित कर लिया चुकि पूर्दगालियों के पास मजबूत नौसैनिक बेड़ा था जहास थे तो इन्होंने समुद्र पर अपना नियंत्रण इस्थापित कर लिया और इसका मानना भी था कि एगर आपका नियंत्रण समुद्रण पर है तो आप भारत पर नियंत्रण रख सकते हैं अपना परभाव बना सकते हैं 1508 में वह चौल के युद में गुजरात के सासक से प्रास्त हो गया था हार गया था प्राजित हो गया था चौल का युद पंदरा सौाट में हुआ एक तरफ गुजरात के सासक थे दूसरी तरफ फ्रांसिसको डियल मीडा पुर्तगालियों की तरफ से था प्रतगाली गवर्नर ये वाइस रायब पंदरा सुन्नो उस्वी में उसने महमोद बेगडा मिस्र तथा तुर्की के सासको के समुद्री बेड़ को पराजित किया नहीं कि मिस्र महमोद बेगडा और तुर्की ये तीनों सासक एक तरफ थे और दूसरी तरफ था फ्रांसिस्को डियल मेडा फ्रांसिस्को डियल मेडा ने इन तीनों के समुद्रे बेड़े को हरा दिया ये आपको बस थोड़ी ऐसे ध्यान में रखनी है थोड़ी चीजे जैसे ब्लू वाटर पॉलिसी चौल का युद्ध है ये सारी चीजे आपको याद में रखनी है बाकी यहां से कोई विसेश प्रस नहीं पूछे आते हैं लेकिन फिर भी फिर जो दूसरा था वो था अलफांसो डी अलबुकर्क 1509 से 1515 देखें नाम थोड़ा एक ही जैसा है ये था फ्रांसिसको डी अलमीडा और ये है अलफांसो डी अलबुकर्क या भारत में दूसरा पूर्तगालिवा इस राय था उसने अलमीडा की ब्लु वाटर पॉलिशी को बंद करवा दिया 1510 में उसने बीजापुर के सासक यूसुफ अदिल साह से गोवा छीन लिया 1510 में अलफांसो डी अलबुकर्क ने बीजापुर के सासक यूसुफ अदिल साह से यूद करके गोवा छीन लिया अलबुकर्क ने पूर्तगालियों को भारती इस्त्रियों से बिवाह करने के लिए पूरुष शाहित किया क्योंकि यह चाहता था कि इसका मानना था कि एगर हम भारत पर अपना पूर प्रभाव इस्थापित करना चाते हैं तो यहां के धार्मिक रीत रिवाजों को संसकारों को प्रमप्राओं को हमको जानना पड़ेगा अलफांसो डी अलबुकर का मानना था तो अब कैसे जान प विवाह करेंगे और फिर धीरे-धीरे हम उनके समाज को समझ जाएंगे उनकी संस्किति को समझ जाएंगे तो हम अपना नियंतरण बहतर रूप से इस्तापित कर पाएंगे तो इसलिए इसने पूर्टगालियों को भारती इस्तरियों से विवाह करने के लिए परुशाहित किया अल्वुकर्क ने महसूस किया कि पूर्भी व्यापार के मुखिता तीन केंद्र है इसको इसने जांश परताल की और कहा कि पूर्भी देश के जो व्यापार के केंद्र है वो मुक्ता तीन केंद्र है एक है मलक्का दूसरा आर्मुच ये जलसंदिया है छेतर के नाम है मलक्का जलसंदी आर्मुच जलसंदी और अधन की खाड़ी तो इसने सोचा कि अगर इन तीनों केंद्रों पर हम नियंद्रण इस्थापित कर लें तो पूर्भी व्यापार पर हमारा नियंद्रण इस्थापित हो जाएगा तो इसने किया भी मलक्का पर 1511 में नियंद्रण किया आर्मुज पर 1515 में प्रते शुरूप से नियंत्रण कर लिया दोनों पर और अधन को भी लगभग नियंत्रण में अपने करही लिया था तो ये अल्फांसो डिया अल्बूकर्ग था एक बात और जानी है कि अल्बूकर्ग को भारत में पुर्तगाली समराज का वास्तविक संस्थापक माना जाता है इसके पहले हाला कि फ्रांसिस्को डिया अल्मीडा आ चुका था वाइसराय की रूप में लेकिन अल्फांसो डिया अल्बूकर्ग ने कुछ महत्पूर कार किये जिसकारण हम इसको पुर्तगाली समराज का वास्तविक संस्थापक कहते हैं फिर जो अगला महत्पूर वाइसराय होता है वो होता है नीनोडी कुनहा नीनोडी कुनहा 1529 से 1539 तक रहता है बीच में मैंने कई छोटी छोटे गवर्नर वाइसराय आते हैं वाइसराय आते हैं, तो उनका कोई विशेश कारे नहीं रहता है, इसलिए उनका वड़न जल्दी कहीं मिलता नहीं है, सीधे में हम लोग बात करते हैं, नीनोडी कुन्हा की, यह अलबुकर के बाद सबसे महतपूर वाइसराय था, 1530 में इसने गोवा को पुर्तगालियों की राजधानी बनाई और इसने सेंट टोमे तथा हुगली में पुर्तगाली बस्तिय भी बनाई, यहां इसने होगा, इसमें नहीं, इसने, इसने गुजरात के सासक बहादूर सास से मुलाकात के दोरान जहाज पर उनकी हत्या करके बसीन, 1534 में तथा दीव 1535 में इस पर अप पत इस्तापित कर लिया, अधिकार कर लिया, गुजरात के जो सासक थे, उनी के अधीन में बसीन और दीव दोनों छेतराते थे, तो गुजरात के सासक से मुलाकात करने के दोरान हाथ मिलाते समय किसी तरह से उनकी हत्या कर दी और दोनों छेतरों पर अधिकार इस्तापित क भारत का जापान के साथ व्यापार का स्रेवी पूर्टगालियों को ही जाता है यानि भारत का जापान के साथ जो व्यापार सुरुवात हुई उसका स्रेवी पूर्टगालियों को ही जाता है फिर एक यहाँ पर पद्धती है कॉर्टेज और मेड़ा पद्धती आपने सुना होगा पुर्तगालियों ने हिंद महासागर से होने वाले आयात निर्यात पर एकाधिकार कर लिया उन्होंने यहां कार्टेस आर्मेडा पद्धती लागू की इस पद्धती के अंतरगत हिंद महासागर से गुजनने वाले प्रतेग जहाज को सुल्क देना पड़ता था देखे हिंद महासागर बोले या अरब सागर बोले दोनों एक ही बात है चुकि हिंद महासागर अरब सागर पर पुर्दगालियों ने अपना नियंत्रान स्थापित के लिए मैंने बता है कि इनका जो जहाजी बेड़ा था नौसैनिक बेड़ा था वो काफी मजबूत था बड़े बड़े जहाज थे इनके पास सकती साली जहाज थे मजबूत अब कोई भी व्यापारी कोई अन्य व्यापारी अगर समुद्री जहाज से अपना व्यापार करना चाहता है तो अगर वो अरब सागर से हो कर जाएगा या हिंद महा सागर से हो कर जाएगा तो यह पुर्दगाली उससे एक टैक्स लेते थे सुल्क लेते थे कहते थे कि इन पर हमारा नियंदर ना इसलिए आपको टेक्स देना पड़ेगा और जो टेक्स नहीं देता था उसके माल को लूट लेते थे तो देना ही पड़ता था चुकि इनकी सक्ति सालिश ये ना भी थी जहास पे मौजूद रहती थी कहा जाता है अकबर को भी एक बार ये सुल्क देना पड़ा था अब यहाँ पर बात करते पूर्तगालियों ने भारत को दिया क्या कुछ चीजे थी जो पूर्तगाली भारत में लेकर आए जैसे तंबाकू, आलू, टमाटर की खेती पूर्तगालियों ने भारत में सुल्वात किसकी जहाज निर्माल तथा प्रेंटिंग प्रेस यहां तथा होगा तथा देखे एक दो जगा टाइपिंग मिश्टेक हो सकती है जहाज निरमार तथा प्रेंटिंग प्रेस की सुरुवात यानि छपाई खाना जो है इन सब की सुरुवात भी भारत में पुर्तगालियों ने ही की इस्थापत तिकला में गोथिक कला का विकास गोथिक कला एक सैली है जैसे हमारे यहाँ इस्थापत कला में द्रवेड सैली है वैसे ही यूरोपीय सैली है गोथिक सैली जिसको हम बोलते हैं तो उसकी सुरुवात भारत में पुर्तगालियों ने की गोथिक कला में या गोथिक सैली इसको बोल सकते हैं पुर्तगालियों के पतन का कारण क्या था क्यों पुर्तगाली हमारे भारत में ज्यादा देर तक नहीं रह सके आप देखेंगे कि अभी हम आगे पढ़ाएंगे बिटिस जब अंगरे जाएंगे तो 200 वर्सों तक सासन करत हैं तो देखें धार्मिक आसह सुड़ता पहला कारण इनके पतन का यही था कि इन्होंने आते ही धार्मे में हमारे हस्तशेप कर दिया जैसे इन्होंने भारतिय व्यापारियू संग लूट पाट की भारतिय महलाव संग बैवाहिक नीति अपनाई अब ये विवाह साधी कर अराज हो गया कि ये ना हमारे समास को जानते हैं ना हमारे रीत रिवास परमपराओं को जानते हैं तो उसको मानेंगे कैसे और साधी करने लगे जबरन साधी कराने लगे मराठो और मुगलो द्वारा इनका काफी बिरोध किया गया इस कारण ये ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाए आगे हम लोग देखेंगे और भी यूरोपिय कमपनी आती है अड़ा चाहेंगे, बिटिस आएंगे, फ्रेंच आएंगे उनके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं आगे की चर्चा हम लोग बाद में करेंगे अगले वीडियो में और आप लोग को अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिए, शेर कर दीजिए चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिए